नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Nikit Sharma और स्वागत है आज की इस वीडियो के अंदर। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Grand i10 nios को हम टो कैसे करते हैं, यानी कि अगर आपकी Grand i10 nios रास्ते में ख़राब हो जाती है तो उसको खींच के कैसे ले जाया जाता है, तो वो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो सिंपली पुरानी कार के अंदर क्या होता था कि आपको सिंपल जो फ्रंट के अंदर हुक दिया जाता था जिससे कि आप रस्सी बांध के अपनी कार को टो कर सकते थे। लेकिन अब जो है इनका इनको हटा दिया गया है डायरेक्टली, जो कि थोड़ा सा लुक को ख़राब करते हैं कार की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कैप है इसकी हेल्प से हम कार को टो कर सकते हैं। तो इसको ओपन कैसे करते हैं, तो इसको नीचे की तरफ से प्रेस किया जाता है, फिर इसको आप बाहर निकाल लीजिए। फिर जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो जगह दिख रही है इसके अंदर हम एक टूल लगाते हैं जिसकी हेल्प से कार को टो किया जाता है। अब वो टूल हमारे पीछे जो बूट होता है उसके अंदर दिया जाता है, तो वो मैं बता देता हूँ आपको वो टूल है वो कहाँ मिलेगा बूट के अंदर। तो सिंपली आपको बूट को सबसे पहले ओपन कर लेते हैं हम, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो ये बूट को ओपन कर लिया। अब यहाँ से आपको इस ये जो मैट दिख रही है उसको आप ऊपर कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको एक तो जैक की ये जो बैग दिखेगा, जैक की किट दिखेगी, एक आपको टूल किट दिखेगी। तो टूल किट से कोई मतलब नहीं है, जैक किट के अंदर ये फ्रंट के साइड ऊपर ही ऊपर आपको ये पॉकेट दिख रही है, इसके अंदर एक टूल मिलेगा। इसी की हेल्प से हम कार को टो करते हैं। तो इसको हम जो हमने कैप को वहाँ पे ओपन किया है उसके अंदर इसको हम इंसर्ट करेंगे। अब इस टूल को कैसे इंसर्ट करेंगे वो मैं आपको अभी बताता हूँ। तो इसका सिंपल सा प्रोसेस है जिससे कि हम इसको फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको हमें इस जगह के अंदर इंसर्ट करना है। तो सबसे पहले कैप को आप अच्छी तरीके से साइड में कर लो। अब इसको आप सीधे के सीधे इंसर्ट कर दो और क्लॉकवाइज तरीके से इसको रोटेट कर दो। दो से तीन राउंड के अंदर ये टाइट हो जाता है। आप रीचेक कर लीजिए कि ये अच्छी तरह से टाइट हो जाए और इसकी हेल्प से अब आप अपनी कार को आराम से टो कर सकते हैं। जैसे ही ये जो टो टूल है उसका काम हो जाए तो उसके बाद आप इसको जैसे हमने लगाया है वैसे ही रिमूव कर सकते हैं, यानी कि क्लॉकवाइज तरीके से हमने लगाया, अब हम एंटी क्लॉकवाइज तरीके से इसको निकालेंगे। तो ये यहाँ पर देख सकते हैं निकल चुका है। अब इसकी कैप को हम बंद कर देंगे। अब कैप में आपको ध्यान ये रखना है कि इसके जो नीचे वाला पार्ट है उसको पहले आप अंदर इंसर्ट करो और ऊपर से इसको प्रेस करो। उल्टी तरीके से अगर आप करोगे तो ये फंस भी सकता है। तो ये देखो यहाँ पर अच्छी तरह से ये सेट हो चुका है और हम इस टूल को वापस से अपने बूट के अंदर रख देते हैं। अब बूट के अंदर इसकी जो पॉकेट है उसके अंदर ही हम इसको फिर से रख देते हैं। अब सिंपल ये जो बात है, ये वीडियो मैं कई दिन से सोच रहा था बनाने की, लेकिन आज मैं इसलिए पोस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लगा ये वीडियो कई लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये जो फिनिश कर रखा है ना उन्हें सामने से फ्रंट की लुक से, मैं आपको दिखाता हूँ अभी जाके, तो ये इस तरीके से कर रखा है कि आप बता नहीं सकते यहाँ पर कि जो टो हुक वगैरह का सिस्टम है। ये देखिए आप क्रोम की जो लाइनिंग है वो भी इन्होंने इस तरीके से कर रखी है। तो कई लोगों को पता नहीं चलता। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।